इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। अगर आपको बहतर महसूस होने लगा है या फिर भले ही आपका ब्लड प्रेश भी नियंत्रित हो जाता है तो भी इसे नियमित रूप से लेना जारी रखना आवश्यक है। हाई ब्लड प्रेश वाले अधिकांच लोग कोई लक्षन नहीं महसूस करते हैं, लेकिन अगर आप इस दवा को लेना बंद कर देते हैं, तो आपकी स्थिती और भी खराब हो सकती है। यह व्यापक रूप से इस्तेमाल की जाने वाली दवा है और लंबे समय तक इसका सेवन करना सुरक्षित माना जाता है। जली आना, उल्टी, डायरिया, पेट दर्ड और ब्लड प्रेश कम होना शामिल है। इनमें से अधिकान शस्थाई होते हैं और समय के साथ सही हो जाते हैं। अगर आप साइड इफेक्ट से परेशान है या इनमें कोई सुधार होता दिखाई नहीं देता है तो अपने डॉक्टर से बात करें। अगर आपको किड्नी या लिवर से समबंधित कोई बीमारी है तो इस दवा का सेवन करने से पहले डॉक्टर की सलाह लें। गर्भवती महिलाओं और स्तनपान कराने वाली माताओं को भी इसका सेवन करने से पहले डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। इस दवा का सेवन करने के दौरान डॉक्टर नियमित रूप से आपका किड्नी फंक्शन, ब्लड प्रेशर और खून में पोटेशियम लेवल की जांच कर सकते हैं विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद